नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज का हमारा ये एपिसोड इलाइची के फायदों से रिलेटेड है इलाइची हर भारतिये के घर में पाई जाती है यह माउथ फ्रेशनर एवम मसाला होता है जो कई तरह के व्यंजन में डाला जाता है इलाइची का स्वाद अलग तरह का होता है इससे ये सभी को भाता है इसके बहुत से स्वास्ते वर्धक फायदे भी हैं जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे इलाइची दो तरह की होती है बड़ी इलाइची छोटी इलाइची बड़ी इलाइची सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं इसे माउथ फ्रेशनर के रूप में इस्तेमाल नहीं करते हैं या खाने में मसाले के रूप में उप्योग होती है या एक तरह का बड़ा मसाला है जो गर्म मसाला में एहम भूमी का निभाता है छोटी इलाइची के बारे में अब जानते हैं यह माउथ फ्रेशनर है जिसे खाने के बाद सभी लेते हैं इसे मीठा में उप्योग करते हैं क्यूंकि यह अलग तरह का स्वाद देती है एवं इसकी सुगंध अब को आकरशित करती है अब आएए हम जानते हैं कि इलाइची में कौन-कौन से पोशक्तत्व पाए जाते हैं आयरन, विटामिन C, नियसीन, रिबोफलेविन, पोटेशियम, मैगनेशियम, कैल्सियम यह सारे गुन पाए जाते हैं भोजन में स्वाद के साथ साथ पाचन सही करता है, यह मुँख की दूरगंध को भगाता है, इनीमिया को दूर करता है, आए तो हम अब स्टार्ट करते हैं इलाइची के फायदों से रिलेटेड जानकारियों को, पाचन तंत्र को सबसे पहले तो यह मजबूत करता है, हर भारते खाने के बाद अपने मेहम करते हैं, आपको पता है ऐसा क्यों? क्यूंकि इलाइची में नेचुरल तत्व होते हैं, जो खाने को पचाने में मदद करते हैं, इससे गले एवां पेट में होने वाली जलन भी कम होती है, शाथीं पेट के अंदर की सूजन कम करती है, इलाइची से गैस एशिडीटी, खर इसे रोज खाने के बाद एक चम्मच पानी के साथ खाएं पाचन से जुड़ी सारी परिशानी दूर हो जाएगे आपकी इसके बाद आते हैं दूसरे फायदे पर इलाइची के सर्दी खराश को दूर करती है यह जिहां सर्दी की वजह से कई बार गले में बहुत दर्द होता है और अजीब सी खराश होती है इसे ठीक करने का सबसे आसान तरीका है इलाइची सुबह खाली पेट एवं रात को सोने से पहले एक से दो इलाइची चबाएं फिर गुनगुना पानी पी लें गले को कुछ ही समय में आराम मिलेगा इलाइची गर्म करती है जिसके सिवन से शरीर में गर्महट बढ़ती है एवं सर्दी खांसी से आराम मिलता है कपकी भी परेशानी दूर होती है तीसरा हिचकी बंद कर देती है जिहां इनसान को कभी भी अचानक हिचकी आने लगती है इसकी कोई दवाई तो नहीं है नहीं कोई दवा बजार में आती है कुछ इलाइची मुह में दबानी है इसे चबाते रहिए कुछ देर में हिचकी खुद बखुद गायब हो जाएगी इसके बाद चोथा फायदा है इसका ब्लड प्रेशर को ये कंट्रोल करती है इलाइची में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की भी शमता होती है इसमें पोटे अंदूरूनी सफाई उतनी ही जरूरी है जितनी की बाहरी हम बाहरी सफाई का तो पूरा ध्यान रखते हैं लेकिन शरीर के अंदर की सफाई कभी भी नहीं करते या फिर उसके बारे में सोचते हैं कुछ भी अटर सटर खाते रहते हैं टैंकर की तरह सब भरते जाते हैं शरीर के अंदर आपको अंधूरूनी सफाई का आसान तरीका बताता हूं है आपको रोज बस एक इलाइची खानी है इससे किडिनी से सारे विशेले तो बाहर निकल जाएंगे खुद बखुद अब आए हम छठे फायदे को जानते हैं यह दिमाग को मजबूत करता है जी हां मच दूध डालकर पीस लीजिए इसके बाद एक ग्लास दूध में इसे मिलाकर आधा होने तक गाढ़ा कीजिए फिर इसमें मिश्री मिलाइए और खाये यह बच्चों के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है दिमाग को मजबूत करता है यानि कि उनकी पढ़ने की याद कर खाये थोड़ी ही देर में अच्छा लगने लगेगा आपको इसके अलावा आठवा नमबर है कि मुह के संक्रमन को यह दूर कर देता है जिहां मुह की दूरगंद किसी तरह का संक्रमन अलसर इन सबसे इलाइची बचाता है आपको सांसों में होने वाली बद्बू से बचन हैं इलाइची खाने से पल्स रेट सही रहता है एवं खून का संचालन बोड़ी में सुचारू रूप से होता है इसके अलावा नमबर टेन है तनाव मुक्त बनाता है यह आपको अगर आपको किसी बात की चिंता है या बीना बात के आप अकिलापन में हसूस कर रहे हैं इलाइची वाली चाई पीने से हार्मोन तुरंत बदल जाते हैं और तनाव छूम अंतर हो जाता है लेकिन इसके साथ साथ अगर आप अत्यधिक महात्रा में सेवन करते हैं इसलिए लोग ध्यान रखें कि जो इन बीमारियों से ग्रसित हैं या फिर बहुत ज्यादा महात्र में इलाइची का सेवन करते हैं वो ना करें सबसे पहले इलर्जी जिहां लागातार इलाइची खाना या ज्यादा मात्रा में इलाइची खाने से शरीर में रियक्षन होने लगता है और फिर किसी भी तरह की इलर्जी होने लगती है जिससे शरीर में खुजली स्कीन में रे प्रिशन हो सकते हैं जिससे आप उन्हें पहचान सकते हैं सीने एवं गले में खिचाव और दर्द होने लगेगा सांस लेने में परिशानी होने लगेगी आपका जी मिच लाने लगेगा तो इलाइची का सेवन बंद कर दीजिए कुछ एक दिनों के लिए इसके बाद अगर आप पथरी से ग्रसित हैं जी हां कई बार इलाइची पथरी का कारण बन जाती है एक शूद के अनुसार पता चला है कि हमारा शरीर इलाइची को पूरी तरह से पचान नहीं पाता है फिर अत्यधिक मातरा में इसे लेने से ये धीरे धीरे इकठे होते जाते हैं और गाल ब इलाइची इनके साथ रियक्षन करके दूसरी परिशानी उत्पन कर देती है या कई बार आपको दवाईओं का असर बंद हो जाएगा अगर आप कोई दवाई लेते हैं तो इलाइची खाने के आदत आपको छोड़ देनी चाहिए जब आप स्वस्ता और सही हों तभी इला आदत ना बनाए एक सिमित मातरा में ग्रहन करें आपको इलाइची के फायदेयों नुकसान कैसे लगे यह एपिसोड हमारा कैसे लगा जरूर बताईए और इसके साथ साथ अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करें ताकि आपके अपने करीबियों को खाना भी है हमें लेकिन बोडी में किस चीज की कितनी मातरा होनी चाहिए कब हमें खाना है कब नहीं खाना है हमें अगर पता होगा तो हम बहुत सारी बिमारियों से वैसे ही बच सकते हैं तो इसलिए हमारा ये प्रयास रहता है कि जितनी भी खानी की चीज़े हैं हमारी और उश्रधी के रूप में उपयोग की जा सकती हैं, तो इन से related हम आपको जानकारियां देते रहें, जिसके बदम आप अपने आपको स्वस्थ रख सकें, और किसी भी बीमारी से अगर आप पिडित हैं, तो उस बीमारी में किस चीज का सेवन करना है, किस चीज का नहीं करना है, इससे related जानकारी आप प्राप्त कर सके तो दोस्तों ऐसी ही अगली कड़ी में हम सभी जुड़ेंगे आप सभी के साथ एक और नई औश्रधी ले करके या फिर एक और नई जानकारी ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों सकता है झाल झाल